तो हम लोग देखेंगे Wean's Displacement Law for Black Body Radiations कभी अगर Black Body है तो इसका Explanation कैसा किया गया, Radiations का So, it is Wean's Displacement law ब्लैक बॉडी रेडियेशन्स के लिए देखें तो इन्हों ने ये बात देखी कि अगर हम एक ग्राफ बनाएं तो जब किसी भी बॉडी का टेंप्रेचर ज्यादा रहेगा तो क्या होगा मान लीजे कि किसी बॉडी का टेंप्रेचर ज्यादा है तो उसका इस तरीके का ग्राफ बन रहा है ज्यादा है ज्यादा का मतलब है यह लेंडा है जो लेंडा है वो नैनो मीतर में है और यहां क्या है इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है इंटेंसिटी का मतलब है नंबर ओफ फोटॉंस पालिंग पर यूनिट एरिया पर सेकंड उसको कहते हैं कि इंसेंटि इंटेंसिटी नंबर ओफ फोटॉंस falling at per unit area per second is called intensity तो अब पर यूनिट एरिया पर सेकंड तो इसकी जो इंटेंसिटी होगी इसकी यूनिट क्या होगी पार्टिकल्स हो गया तो पोटॉन्स पर मीटर स्क्वार और पर सेकंड अच्छा कुछ लोग इसे जूल में भी लेते हैं कि कितनी एनर्जी फॉल कर रही है तो जूल के केस में यह क्या हो जाएगा कि जूल के केस में हो जाएगा कि जूल पर मीटर स्क्वार पर सेकंड तो अब जड़ा देखो कि अगर हमारे पास कोई टेंप्रेचर है फिफ्टी फाइव हंड़ेट केल्विन यह सिक्स थाउजन केल्विन तो ऐसे केस में वह ब्लू लाइट होगी और सबसे ज्यादा पार्टिकल्स ब्लू के होंगे है तो सभी सबके हो रहे हैं ऐसा नहीं है कि अगर एक ब्लैक बॉड़ी डेडियेट कर रही है और उसमें से ब्लू लाइट हो रही है जो भी एमिट होगी फोटॉन के टर्मस में एमिट होगी जो पिस तरीके से होगी तो अब हम लोग पार् पार्टिकल की बात कर ली तो ये ब्लू लाइट जब हो रही है तो ब्लू के सबसे ज़्यादा पार्टिकल यह अच्छा ब्लू के दिखेंगे तो इसका मतलब क्या है कि 6000 केलविन पर हमको ब्लू या वॉयलेट के दिखेंगे थोड़ी देर में यह बॉडी ठंडी हो जाएगी तो यह जो ग्राफ है वह अब इधर शिफ्ट हो जाएगा है शिफ्ट हो गया यानि इसमें ग्रीन रेडियेशन देखने लगए तो यह ग्रीन अब यह 5,500 के हो गया है है फाइफ थाउजन फाइवंडर्ड केलेट फिर थोड़ी देर बाद क्या देखा कि यह और वी शिफ्ट हो गए दीरे धीरे औरेंज के होने लगे और रमी के हो मुझें के बाद लुजांगे कि अगर केस में अगर देखा जाए तो पांच हजार केल्विन और उसके बाद अब जैसे जैसे हम रेड में आएंगे तो फाइनली बॉडी ठंडी हो जाएगी और इसके इस तरीके से रेडियेशन से सारे डियेशन आपको मिलेंगे ब्लू भी मिलेगा सब कुछ मिलेगा और यह वाला जो केस है दिस इज़ेट के केस में 3500 केल्विन वह कूल हो गई बॉडी वीन डिस्प्लेस्मेंट लॉग क्या कहता है कि हर एक के लिए पीक मिल रहा है अच्छा यह पीक इसका है और यह पीक किसका है यह पीस यह इसाइड़ बता ओलेंड़ कब जादा होगा ज़ृelu में बताओ बताईए किसका लेंड़ा ज्यादा होता है रेट का की ब्लू का आवाज नहीं है रही ठीक से करना पूरे बताईए किसका लेंड़ा ज्यादा है रेड या ब्लू रेट का ज्यादा है तो सबके हमने पीक देख लिये क्या जब इसमें रेड लाइट निकल रही है यह ब्लू लाइट तो क्या हंड्रेड ब्लू के निकल रहे हैं तो 20 green के भी निकलेंगे और 10 red के भी निकलेंगे और 5 ultra violet के भी निकलेंगे क्या क्योंकि यह lambda है, lambda जैसे जैसे कम होता है तो यहाँ पर अगर हम देखें कि इधर की ओर जब बढ़ेगा तो increasing order में ultra violet होगा, फिर violet होगा, फिर blue होगा तो विब ग्योर, तो फिर indigo, तो इस तरीके से indigo भी होगा यहाँ पर अलग-अलग तरीके के radiation निकलेंगे violet, blue, indigo सब होगे, क्यों ऐसा? क्योंकि इधर lambda कम है, lambda कम तो energy जादा और उधर क्या है बताईए? lambda जादा तो फिर energy कम, तो इस तरीके से जो blue light निकाल रहा है निकाल blue रहा है, तो क्या वो red नहीं निकाल रहा होगा, बताओ? क्या उसमें कुछ ऐसे particles नहीं होंगे, जो अंदर वाले से ही अंदर में चले जाते हों? ऐसा भी तो कोई एक दो होगा, कि सब बहारी से आएंगे, जब एमीशा निस्पेक्ट्रा होगा, तो क्या यह संभववे कि सब छटी सीड़ी से एक पर कूदें, कोई ऐसा भी तो होगा, जो दूसरी से भी एक पर कूद रहा होगा, और उसकी थोड़ी energy होगी, बोलो, आवाज भी नहीं है, आपके फोन की बढ़ाओ, तो पता चले, रिस्पॉंस नहीं मिल ला आप से, बताईए, आपके नहीं है, तो वाट से पर कर लें, क्या है, कि इस पर ठीक है, वे एक बार आप, अभी ठीक है, तो फिर बताती जाओ, जैसे मैं यह कह रहा हूं कि अगर, यह एक तरीके की कूलिंग स्टेज है, तो जब यह इस पर गिर रहा है, तो उपर से गिरेगा, तो blue निकालेगा, और अंदर से गिरेगा, तो कैसा निकालेगा, red निकालेगा, तो किसी भी temperature पर सारे तरीके के, इस तरीके के transition होंगे, लेकिन बहुत higher temperature होगा तो ऐसे case में सब higher excited state में होंगे और वहां से गिरेंगे तो ज़्यादा blue के होंगे लेकिन बाकी भी होंगे उसका color blue क्यों दिखेगा क्योंकि जो number of photons हैं ज़्यादा तर वो blue के packet हैं बोलो बाह समझे आई और जब रेड़ होगा तो क्या होगा बताओ अभी ब्लू दिख रहा है रेड़ में ज्यादा photon किसके होंगे जैसे hundred red के हो गए तो क्या उस समय blue का कोई नहीं निकल रहा होगा ज़्यादा चेक करो यह रेड़ वाला है तो रेड़ में कुछ पर्टिकल ब्लू के भी हैं घुच घुट्रवॉयलेट के भी हैं कुछ ज्री जियंग सब कुछ है लेकिन सबसे ज्शब ज्यादा इंसीटी इसकी गफ दिखाँ वह ससे ज्यादा पर्टिकल किसके सो तो और रेट के बाद फिर धीमा पड़ता जा रहा है फिर इंफरा रेड़ है जो हमें दिखाई नहीं पड़ता जैसे बादी से हीट निकलती हो ऐसे ही ग्रीन में सबसे ज्यादा किसके होंगे इंटेंस्टी का मतलब नंबर और फोटांस और पर्टी कुलर एसोसियेटेट टू लेम्डा तो सबसे ज्यादा ग्रीन के होंगे लेकिन ग्रीन की जब वो चीज ब्लैक बॉड़ी हमें ग्रीन दिखेगी इसका कलर बदलता जाएगा कैसे बदलेगा ब्लू से ग्रीन होते होत सब्सक्राइब तो यही बात है इस चीज को वीन ने बताया नाव दसेम है इस बीन टोल भाई विल्हेम वीन और उन्होंने अपना एक वीन डिस्प्लेस्मेंट ला दिया कि सभी के हर समय निकलेंगे लेकिन पीक शिफ्ट होता चला जाएगा इनके में पीक शिफ्ट नहीं हो रहा है लेकिन यह ग्राफ गलत है बट अगर हम देखें तो दैट इस अधर ग्राफ में देखेंगे तो पीक शिफ्ट हो जाएगा दैट वी कैन सी इन डिफ्रेंट ग्राफ कि अगर आगे बढ़ते चले जाएग दैट पीक शिफ्टेड यह यहां पर दिख रहा है तो आप देख रही हैं कि यह यह लेफ्ट में अगर लाइन कीचो तो धीरे धीरे अगर हर एक में लाइन कीचो तो वो पीक राइट की तरफ नहीं जा रहा है कि देख लो ध्यान से बोलो जैसे मैंने बताया है जा रहा है कि नहीं सो ऐसे केस में वीन डिस्प्रेश्मेंट लॉग कहता है कि लेम्डा पीक इस इन वर्सली फ्र्पोर्श्नल टु टेम्प्रेश्चर यह वीनस इस्प्रेश्मेंट लॉग कह द्विब यह रह जा ऑट जेगा दो बढ़ा टेंप्रेश्य के बढ़ा कम कर लिएक इसका मतलब है कि अगर लेमडा पीक का मतलब क्या सबसे ज्यादा इंटेंसिटी उसी की होगी उस फोटोन की तो यह चीज है कि that is the maximum intensity that is wavelength associated with maximum intensity मतलब यह कहा गया है कि maximum intensity का क्या मतलब है maximum number of photons falling per unit area per second बोलो बात समझ में आई is inversely proportional to temperature of black body so wavelength यह बुक में भी बना हुआ है आपके graph में देखो जड़ा with maximum intensity is inversely proportional to temperature of black body it is wind's displacement law displacement क्यों कहा the peak of maximum intensity photon is shifted to right towards increasing wavelength as the body cools the peak of graph your maximum intensity so that is peak maximum number of photons प्रोटोंस यहां पर आपको क्या बताया गया कि peak is shifted to increasing wavelength as body cools so intensity is particulate in nature क्योंकि number of photons falling है number तो particulate होता है वो तो wave नहीं होती है as intensity is particulate in nature so black body radiations could well be explained by particle nature of electromagnetic radiation and not by wave nature now intensity is particulate in nature so it could be so it could be explained by particle nature of electromagnetic radiation radiations and not by wave nature इतनी बात समझ में आ गई कि कुछ पूछना है wave से नहीं समझाया जा सका intensity तो हम जानते number of photons falling per unit area तो उसी इसको समझाया इस बात को क्योंकि intensity का ही तो graph है अगर हम इसे wave समझते तो wave के case में intensity क्या होती है it is amplitude square तो उससे नहीं समझाय जा सकता यह wave का concept है intensity का intensity क्या होती है wave में amplitude तो amplitude जादा होगा उसके basis पर नहीं बताया जा सका क्यों shift होती है क्योंकि अगर मान लोग सेर की दहाल पूरे जंगल में जा रही है तो क्यों जा रही है क्योंकि उसके जो layerings है voice box है वह बहुत तेजी से vibrate कर रहा है उसका जो amplitude है वह कैसा है बताओ वह अपने mean position से बहुत उपर जाता बहुत नीचे ऐसे करता है तभी तो उसकी धाल पूरी जगे जा रही है उसमें energy जाता है कि नहीं कि बोलो अच्छा कोई एक बड़ास नगारा ले लो और उसमें मारो तो क्या membrane बहुत उपर नीचे जाएगा और उसकी आवाज पूरे शहर में जाएगी क्योंकि इसकी membrane उपर नीचे ज़ाता जा रही है और दफली को मारो तो क्या पूरे शहर में जाएगी बताओ जो मेल का वाइस बॉक्स है वो ज्यादा आगे पीछे होता है तो उसमें एनर्जी ज्यादा है तो एक चौराहे से दूसरे तक पहुंच जाएगी फीमेल में उतने वाइब्रेशन नहीं होते हैं उनमें फ्रिक्वेंसी ज्यादा है बट अम्प्लीटूट तम है तो व आपको समझ में आ गया कि वेव नेचर से इसे नहीं बताया जा सका कि यह क्यों शिफ्ट हो रहा है और इससे बताया जा सका क्योंकि कितने पार्टिकल गिर रहे हैं उसी पर तो यह बताया इन्होंने अब देखो नेक्स्ट इस प्लांक्स क्वांटम थेओरी नाव प्लांक्स क्वांटम थेओरी क्या कहती है कि प्लांक ने एक बार देखा कि जब लकडियों में आग लगाई जाती है तो क्या होता है इस देयरिस फ्लेम सर्दी की रातों की बात है दिसंबर में कि उन्होंने आग लगाई तो यहां पर उन्होंने जो फ्लेम देखी तो यह देखा कि इसकी फ्लेम में से कुछ नखुछ इस तरीके से निकल रहा है जाक टींटी आप ने एंस घलतुछ बहुत छोटे छोटे पार्टिकल निकलते हैं मुफ़ जैसे कि हवा में खो जाते हैं ऐसा देखा एँ आग लकडी जलती है यारि रात में फायर कभी किया हो तो रहे साटनी चोटे छोटे पार्टिकल निकलते और चुनगारी से और हवा में खो जाती बोलो ऊचया तो इनों ने सोचा कि यह जैसे निकल के खो जा रहे हैं तो उसी तरीके से प्रोट ओन होते होंगे कि वो जब लाइट ईक्साइट होति उसी से विचार आया कि उसी तरीके से जब लाइट लूबर ना कि वह जिकनी तो नहीं है अच्छों कि वह एर ऐर उर्बिट से लोगर आर्बिट आया है तो क्या उसके difference of energy between these two shells के बराबर ही एक photon emit होगा क्योंकि यह higher energy state है मान लो यह 2.7 electron volt की और यह 2.1 electron volt की है तो यह जो photon निकलेगा वह कितनी energy का निकलेगा क्या वह 0.6 electron volt का निकलेगा बताओ जितने energy का difference होगा उतने का ही तो निकलेगा बदाइए तो अब यह देखिए तो प्लांक नहीं यह बात कही कि प्लांक सजेस्टेट अटम सेंड मॉलीक्यूल कुड एमिट इनर्जी इनर्जी निकली तो किसमें से निकली इसी एटम से तो निकली और ऐसा ही मॉलीक्यूल में भी कही बार होता है मॉलीक्यूल भी चार्ज जोगन चार्ज होते हैं क्या ओटू पर माइनस चार्ज नहीं होता है ऐसा भी देखा गया है ठीक है एड मॉलीक्यूल कुड एमिट एनर्जी ओनली इन दिस्क्रीट फर्म एंड नॉट इन अ कंटिनुवस मैंड़ वेव नेचर में नहीं की लगा ताम निकलने वैसे नहीं है नॉट इन अ कंटिनुवस मैंड एसाब प्लांक ने देखा प्लांक गेव नेम इत क्वांटम इस पैकेट्स अफ अनर्जी इस नेमहेंड एस खञान ऋनेग क्वांटम थो प्लूरल है और सिंगूलर क्या है सिंगूलर क्वांटम क्वांटम सिंगूलर है और क्वांटन क्या है प्लूरल, तो नहीं यह नाम दिया इसको, अब देखो, की, the energy is emitted in the form of electromagnetic radiation, a quantum क्या है, it is the smallest quantity of energy that could be emitted or absorbed in form of electromagnetic radiation, यह smallest कहना ठीक नहीं है, क्योंकि अलग-अलग energy level से अगर यह गिरेगा, तो अलग-अलग packet निकालेगा quantum के, यहां से गिरेगा तो बड़ा packet नहीं निकालेगा, बोलो, जैसे जाएर आर्बिट से गिरेगा, तो ज्यादा energy नहीं रिडियेट करेगा, बताओ, एक गुल्दान बहुत उचाई से गिरेगा, तब ज्यादा शोर होगा, तो उपर से गिरेगा, तभी तो ज्यादा energy देगा, तो इसका मतलब क्या है, कि फिर भी, the energy of a quantum of radiation, आगे क्या कहते हैं, यही इनका थियोरी है, the energy of quantum of radiation is proportional, यह किसके proportional होती है, to the frequency, to the frequency, खिसके frequency, to the frequency of oscillating charge particle, to the frequency of oscillating charge particle, to the frequency of oscillating कि अच्छा यह बताओ कि कभी गरम चीज को छूने में आपको गरम क्यों लगता है कि बताईए कि तो रीजन होगा क्योंकि जो चीज जिसको एनर्जी मिल जाती न वह होटर होता चला जाता है आपको मालूम है कि जब भी सॉलिट को हीट दो तो क्या उसके पार्टिकल अपने पोजीशन में वैसे तो वह अपनी अपनी लेटिस पॉइंट पहें लेकिन क्या बहुत तेजी से ऑसिलेट करने लगते हैं अगर हीट दो और और ऑसिलेट करते कभी वह इतना दूर पहुंच क्या हैं यह हैं अपने लेकष से चितक जाते हैं और बना देते हैं क्या अगरे को यह पर में नहीं होकि आपकません कि चुने में इसलिए गरम लगता है क्योंकि फ्रीकुएंसी ज्यादा है और हम एंदर कि Сिघर करेंट को तैब बदल गई और निऊरो ट्रांस्मीटर में जाते हुए ragओ कुछ पर चीज में ने चाहिए अच्छान की Ар Henriर होगी कर्ए फिर जैनगा den फिर लए तो छूर रहे हैं हमको इसलिए ज्यादा कि नहींसित थ्याजाए कुछ भी कुछ ब Lewis Celsius Finding अगर कोई पार्टिकल बहुत तेजी से उसिलेट कर रहा है जैसे गामा तो ऐसे केस में उसमें निकलने वाली इनर्जी का पेकेट क्या बढ़ा होगा तो इस इक्वल स्टू है एच नियू वेर एच इस प्लांक्स कॉंस्टेंट यह प्लांक्स कॉंस्टेंट है जिसकी वैलू कितनी है 6.626 इंटू 10 टू दी पावर माइनस 34 जूल पर सेकंड देखो कैसे एच क्या है was it is a yeah किभी विल में होटा है और नियुकिसमें होता है स्रीक्वेंसियां पर सैकंड में होती है तो यह पर सैकंड अभी जब उपर चला जाया है तो किसमें बदल जायगा मैं जून सेकंड अचाए रपदो छीज़ेंगे बता दो एक तो बीजिस्प्लेस्मेंट बोलो यह सब तो अच्छी बात बताई यह प्लांक स्वांटम थेहोरी भी तो बताओ अच्छी अच्छ पार्टिकल अब वीन्स दिस्प्रेश्मेंट ला बताओ बताईये अपनी लेंग्वेज में बताओ ना तो पुछ पता चले डिले करती हो ओके स्टेट अब आज आ रही है तो यह देखो अवीन्स दिस्प्रेश्मेंट ला बताओ इस ग्राफ को देखके बताओ कुछ तो समझ में आया होगा कुछ तो गताओगे तो पर पता चले हमें कि क्या समझ में आया है यह वेव नेचर से क्यो नहीं किया सका और इन केस आफ पार्टिकल नेचर इंटेंसिटी क्या है नमबर और पूटन एमेंटेड पर यूनिट एरिया और पर सेकेंड बोलो तो इस तरीके से इसको बताया जा सका फिर आगे लिखते हैं अप्लाइंग को आज एबल टू एक्स्प्लेइन ब्लैक बोडी डेडियेशन आज फंक्शन और फ्रिक्वेंस्य और डिफ्रेंट फ्रिक्वेंस्य दू पार्टिकुलेट नेचर जब पार्टिकल मान लोगे तो इसकेंगा और नहीं फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट है और इसमें यह देखा है कि जब कोई भी अल्ट्रा वाइलेशन या एलेक्ट्रमेग्नेटिक्रेडियेशन से अब कुछ में तो इंफ्रा रेडियेशन ही तो यह विंडो है क्वार्ट की विंडो है तो एक ग्लास लगा दो कुछ नहीं क्वार्ट से ग्लास की तभी होता है और इसमें से जब यह लाइट इसमें गिरेगी और यहां पर एक मैटल लगा दिया तो और यहां एक रिसीवर है अब देखिए की ऐसे तो इसमें कुछ नहीं होगा तो अब यहां पर जब लाइट पड़ती है तो इसमें से इलेक्टरॉन निकलेंगे और वो इदर आते हैं और यह प्लस है तो इलेक्टरॉन प्लस की हो रहाएगा की नहीं और इदर यह फिर लूप पूरा हो जाएगा और इस तरीके से करेंट फ्लो करेगी जब इसे इलेक्टरॉन पास होंगे तो करेंट फ्लो करेगी तो इलेक्टरॉन इधर आएंगे तो क पाल्स ऑन फोटो सेंसिटिव मेटिरियल्स एज सून एज लाइट तो वह होती ही जिसको हम सेंस कर सकते हैं हम यहां लिख रहे हैं एम रेज यह एम वेज अब कुछ भी हो सकती है कभी अल्ट्रा वाइलेट भी डाला जा सकता है कुछ लोग विजिबल भी डालते हैं और यहां से रिडियेशन जीकाइब जैसे कॉपर है तो कउपर के कैसे बड़ी मुश्किल एलेक्ट्रॉन के निकलने में तो आसानी निकल जाता है तो एस उने ट्रोमेगनेटिक वेव पाल्स ऑन फोटो संसितिव मेटिरियल्स ऑपोटोस एंस्टीम सेंसितिव मैटीरियल ठीक है इलेक्रोंस आर इजेक्टेर आउट एंड रश तोवर्ट्स एनोड एंड एनोड क्यों दोडते हैं जहां एनायन जाए वही एनोड है and constitute photoelectric current. So, photoelectric and there is deflection seen noticed in galvanometer. इस तरीके से तो यह चीज देखी. It is observed by Henry Curds. इट वाज तो Henry Curds ने तीन सवाल उठाए by Henry Curds. तो यह जो हमने आपको पहले बात बताई है कि यहाँ पर जो वींड डिस्प्लेस्मेंट लॉव है वींड डिस्प्लेस्मेंट लॉव में विलहम वींड ने बताई है यह बात. अब देखो तो Henry Curds ने यह 1887 में एक्सप्रीमेंट किया और यह बात देखी. अब इन्होंने थ्री कोश्चन नोटिस किये। वह क्या मानते थे कि फालोवर ऑफ वेव त्योरी आफ नेचर तो उन्होंने देखा कि अगर मान लिए कि इसमें से एक फोटॉन निकला फोटॉन की भी बात मत करो तो वेव निकली, यह वेव है तो वेव आईगर वेव आ रही है तो उससे क्या होगा कि यह जैसे अगरे वेव से वेव आईग सब्हूने में इक्वली अपना एंटर्जी देगी वेव एक निकली है जैसे पानिया पादों में उससे वह सर जगें जाता है यह बहुत सारे फ्लावर है तो इसकुल टेभेंग और जब को एक साह बहर की ओैज और जब सब को इससार में यह भी हो तो जाहिए कि वो आयोनाइजेशन एनर्जी को क्रॉस कर जाए अपर स्टेट में जाने से फाइदा नहीं है क्योंकि एक्साइट इस्टेट में वो तो टेंटु दी पावर माइनस एट सेकंड तक ही रह सकता है और वहां से वापस आ जाएगा तो वह ग्राउंड इस्टेट में जल्दी स कि जैसे मानलो आपने ये वेव डाली ये वेव आई तो इससे इनका ये माना था कि सभी को बराबर मिलेगी यहां पर जैसे ही तक राएगी तो यह सब ऊस्टेशन सबको दे देगी और सब में प्रेट जाएगी जैसे आप एक जगर ध्रम पे मारती हो तो पूरा पूरा तो वेव तो हम यही जानते हैं हमने साउंड निकाला मूँ से बोलते ही वो एनरजी पूरे वातावरन में यह पूरी तरीके से डिसीमिनेट हो गई व्याप्त हो गई ऐसा जानते हैं कि किसी एक जगह जाती कि वल एक आदमी सुनता है कि वेव किया नेचर है पूरे वह एक्मास्फियर में वायू मंडल में वह व्याप्त हो जाती है तो उसी तरीके से इन्होंने का वाई यह डालेंगे तो सबको मिलेगी और जब साजे इलेक्ट्रॉन को इतनी अनर्जी मिल जाए कि वह सिर्फ वह सिर्फ अपर स्टेज में ट् होगा कि नहीं अच्छा यह जो डिले है यह हम 12 में कैलकुलेट करेंगे अभी हम डिले पर नहीं ध्यान दे रहा है लेकिन इतनी बात है कि सबको मिलेगी पूरी तरीके से सोडियम पे डिस्पर्स हो जाएगी और सबको मिलने में कितना समय लग जाएगा यह मिलेगा अ चारी साल कीजिए कहा अओ कि थी तीन साल लग जाया लेकि निकल तो जान ही छाहिए कि नहीं माझनों प्रहु टाभ चली फोट हो झाल करके Celsius अख़ोंकि फोटोटोएलेक्स इफ्रक्तों ही चाहिए क्योंकि उसे मना में हमी करना चाहिए उनता जाई अच्छी सबक्स यह हो जाय थिसमें फोटो मेरिशन हो घाला तो फिर वह जाय वोलो यह बात चहीं है कि नहीं घर अच्छा यह भी बात ही लेकिन रेड लाइट डालेंगे कॉपर से कभी भी हमेशन नहीं होता था और उसमें एल्ट्रा वाईलेट की जिड़त पर्ति थी और फिर फोटो ऐलेक्रि और गरम हो जाए डफली होता ही नहीं तो वो नहीं हो रहा है एमिशन नहीं हो रहा है तो इन्हों ने कुछ बातें नोटिस की नाव कोश्चन पुट भाई हैं रिकर्ट्स पहली बात क्या थी की देखिये तो पहला सवाल इन्हों ने कहा की there is no time lag between falling of electromagnetic waves and emission of electron there is no time lag between falling of em waves waves के समार थे तो उन्होंने waves ही लिखा and ejection या emission emit हो गए बाहर निकल गए तो emission of electron इसमें कोई समय का वो नहीं था एस पर वेव थोरी there should be a time lag क्यों होना चाहिए क्यों होना चाहिए बताओ बोलो क्यों होना चाहिए क्यों हमिए.. Because, it was assume that electromagnetic waves are distributed. Distributed and it is one to all transfer between falling of wave and ejection of electron as we there is one to all transfer in wave nature as wave energy is distributed uniformly throughout the surface uniformly and it is one to all transfer one to all transfer to this is two and half hours years no how much transfer is one to all transfer is one to all transfer so there should be a time lag until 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 all electrons get sufficient energy sufficient energy sufficient energy to get ejected out this time lag should be at least two and half hour this time lag should be at least two and half hour it is as soon as but as soon as waves em waves fall the photoelectric current constitutes photo photo electric current constitutes photo electric current constitutes so so this is this this is the point is that is 19 20 ke 40 saal baad that is the electron saal baad is rejected out from metal surface as soon as beam of light strikes as soon as beam of light strikes the metal surface is surface surface so there is no time lag so there is no time lag there is no time lag as photons are particulate in nature photons are particulate in nature and there is one to one transfer of energy between photon and electron photon and electron. He explained photoelectric effect taking basis of Planck's quantum theory, he explained photoelectric effect taking basis of Planck's quantum theory. can ? ? ? ? ? ? ? ? ? taking basis of Planck's quantum theory Planck's quantum theory ki photon takes birth as particle travels as wave and dies as particle kiya reference diya tha Planck na ki photon takes birth as particle Planck's quantum theory travels as wave and dies as particle So this random theory choose who? Transfer first तो इस तरीके से यह कैसा transfer है जो photon आएगा यह particulate nature है और यह one-to-one transfer है तो one-to-one transfer का मतलब जैसे आफ फूल उगा है तो एक फूल को दे देगा सबको नहीं देगा तो if photon is falling on metal surface then the energy is handed over to single atom not all बोलो समझ भी आई? one-to-one transfer कैसे इन्होंने explain किया कि चूँकि one-to-one transfer है तो उसको अगर उस photon के पास इतनी energy है कि वो उसको ionize कर सके कि वो उसका ejection कर सके तो वो दे देगा और electronical जाएगा और अगर नहीं कर पाता है तो कुछ नहीं होगा electronic site हो के फिर वापस चला जाएगा फिर नहीं होगा बोलो समझ में आगई भी आप? Yes, Sir Okay, one-to-one transfer and one-to-all transfer now to-all transfer okay by तो यह बात हम लोगों ने देखी फोर्टॉन के केस में तो इस तरीके का कुछ कुछ है कि मान लो वन टूवन ट्रांसफर है तो इलेक्ट्राउन क्या होगा इजक्ट आउट हो जाएगा उसमें से तो बस जैसे ही होगा और कभी-कभी तो खिया होता है कि नूइक्लियस णत्त कि तक पर आप गामा आय तो दुसरे में दूसरा पॉइंट किया है कि the number of electrons is proportional to intensity of brightness of light, दूसरी चीज, तो that is question put by Hertz, so question pending, कि अगर आप मुझे बताओ, कि मान लीजिए कि यहाँ पर एक छोटा सा बल्ब जलाओ, इस पर सोडियम पर, और फिर उसी तरीके के छोटे छोटे दो बल्ब जला दो, तो आपको क्या लगता है, कि क्या डबल एनर्जी निकलेगी, यानि करेंट डबल हो जाएगी, बोलो, अगर दो बल्ब लगा दिया आपने, तो करेंट डबल हो जाएगी, कि नहीं होगी, एक ही तरीके के, पहले आपने एक बल्ब लगाया, या इंडिगो बल्ब लगा दिया, और दूसरे में बिलकुल उसी फ्रिक्वेंसी का डबल दो बल्ब लगा दिया, तीन लगा यही तो ट्रिपल हो जाएगी, हाँ नहीं, मैं कुछ तो बोलो, तो यही वो भी कह रहे थे, कह रहे थे कि इस से एनर्जी जो है, डिस्पर्स हो जानी चाहिए, और बस वो धाई गंटे की जगे सवा गंटे में निकल जाना चाहिए, टू एन हाफ आफ आवर्स की जगे, ब क्योंकि अब उसकी जगे सब को बराबर एनर्जी मिले, तो मालो अगर इससे टेन फोटन निकल रहे हैं, तो टेन इलेक्ट्रॉन एमिट होने चाहिए, और दो लगा दोगी, एक ही इंटेंस्टी के, तो दस-दस दोनों से निकलेंगे, तो ट्वंटी होने चाहिए कि नहीं क्योंकि वन ट्रांसफर, यहीं ने बताया बोला होन टूवन ट्रांसफर तो क्वेश्चन ये था कि दा नंबर आफ इलेक्रोंस इजेक्टेड इस इस प्रपोर्शनल तो इट इस प्रपोर्शनल तो इंटेंसिटी अफ ब्राइटनेस अफ लाइट तो इंटेंसिटी कैसे बढ़ाई जा सकती है कि मैं दो बल्ब लगाएं तीन व्लब लगा तो इंटेंसिटी बढ़ेगी क्या होती है नंबर और फोटोंस पालीं पर प्र सेकेंड तो डबल फोटोन नहीं गिरेंगे तो डबल होगे इंटेंसिती के नहीं तो उन्हों ने कहा कि करेंट जो फोटो करेंट है इस प्रपोर्टर्टनल टू इंटेंसटी पाई गई लेकिन अब इंटेंस्टी के दो फारमूले है वेव नेचर के हिसाब से क्या है एस पर वेव नेचर intensity is square of amplitude, so as per wave nature, intensity is proportional to a square, so more energy is transferred throughout the surface, if so more energy is transferred , more energy is transferred to sodium or metal, so there should be ejection in, 1 hour 15 minutes should take place, so the first ejection should take place, in half of stipulated time, the first ejection should take place in half of stipulated time, , which I am saying that two and half hours should take place, this is wave theory, but it is is observed, that if two bulbs of similar wave length intensity is used instead of , the first one, photo current doubles , , then photo current doubles , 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 तो क्या चीज़ डबल हो जाएगी, then number of falling photons, amplitude से कोई लेना देना नहीं है, number of falling photons double हो जाएगी कि नहीं, doubles and the number of ejected electron will also be doubled and number of ejected electron will also be doubled, यानि इन्हों ने ये graph बना दिया, Einstein ने बताया कि इस वजय से है कि intensity ये है, electron ये current है और ये intensity, तो यानि current और intensity proportional है, तो अगर intensity बढ़ा होगे तो current बढ़ जाएगी, जहां जहां पर intensity क्या है, photons per meter square per second, समझ गाई बात, तो तो linearly relation है, जैसे V और I का ohms law होता है, linear relation होता है, voltage double करो, तो current double हो जाती है, उसी तरीके तो ये relation है, बोलो, तो ये explanation समझ भ्याँ गया, तीशरी बाग, third query, question pending, ये भी Hendrick ने का, की for each metal there is, if ये कहा गया, if lesser than a particular wavelength is falling on photo sensitive metal, if lesser than a particular frequency, falls on photo sensitive metal, how high its intensity may be, how high its intensity, may be, no photo current screen, तो ये बात कही गई, की वो कह रहे हैं कि मैंने इसमें red color के चार बल्ब लगा दिये, sodium में, sodium में red color से तो होती नहीं है, बात की, red से निकल जाए, तो उन्होंने का, मैं 10 बल्ब भी लगाऊं, तो अब वो कह रहे हैं कि मैंने 20 बल्ब लगा दिये, red color के, तो तब भी एक भी electron नहीं निकला, तो जितना भी ज्यादा क्यों कर दो, if lesser than a particular frequency falls lesser than a particular frequency क्योंकि red की frequency क्या कम है, अगर green से sodium में photo emission होता है, with green light, photo emission is seen photo emission is seen, Henrik ने भी रेखा, is seen in sodium metal, तो sodium metal में, अगर, if there is a single dim bulb of green light is there, then also photo emission takes place, and if 10 red bulb is taken, then also no photo emission takes place, if a single dim, वो बी दिमली है, green bulb is taken, then also photo current is seen, is seen while, with 10 red bulbs, वो तो lower frequency हो गई न, no photo current is seen, क्यों नहीं होता ऐसा बताओ, इनको energy ले लेनी चाहिए, वेव थेओरी कहती कि energy ले ले दीरे दीरे अपना बढ़ जाए, और फिर जब ज्यादा हो जाए तो निकल जाए, तो red में क्यों नहीं होता, कुछ दिमाग लगाओ बताओ, कुछ तो बोलो, है कोई idea, या question क्या यही बताओ, होना चाहिए, तो वो कह रहे हैं कि यह जो sodium atom है, वो red में, red energy लेकर higher state में तो चला जाएगा, लेकिन फिर lot आएगा, कितनी देर बाद लोट आएगा, minus eight seconds तो क्या बाहर निकल पाएगा, तुम किसी को first जीने से second step तक की energy दो अकर बाहर निकल जाओ, अकर हम बहुत दे रहे हैं, तो बार बार वही जाएगा और नीचे आजाएगा, क्योंकि उसे तो उतनी देर बाद वापस आना है, आप उसे उतनी energy दे ही नहीं रहे हो, उसको ionization के लिए 5.6 electron volt चाहिए, अब इतनी ionization energy दोगे, ionization energy तब तो वह ionize होगा, और आप दे रहे हो कितनी, ionization energy, आप उसको दे रहे हो कि अच्छा 2 electron volt ले लो, निकल जाओ, मैं 100 दे रहा हूं, चाहिए 100 पैकेट दे दो, वह एक जीने चड़के lot आएगा, बोलो, तुम हजार बल्ब क्यों न लगा दो, क्या वहाँ टंगा रहेगा, नहीं हमें और आएगी तो मिलेंगे, उसको तो इतनी देर रुखना है वहाँ पे, फिर तो चलाएगा, और ग्रीन में, जैसे ही मिली, भाग गया बार, अब blue लगा दो कि क्या तब भी भाग जाएगा, ये, तो ये एक रीजन हो गया, कि नो फोटो करेंट इस से इन अगर उससे है, दिस ब्रीक्वेंसी जिस पे वह जा रहा है, इसकी अपनी फरिक्वेंसी है, तो green कलर की अपनी फ्रीक्वेंसी है, उस पे emarel हो गया, और इसमें no emission, और जब की green color की light डाली तो क्या हुआ बताओ green color की light डाली तो emission हो गया तो green color की हमने जब इस पर light डाली तो हमने देखा कि green से हो गया ये इस पर पढ़ा और फिर पढ़ते ही इस में से electron आउट हो गया कि अज़ेक्ट आउट अब एक फोटो दिखाए था कि नहीं अजह इसके बाद अगर ब्लू डाल दी तो क्या होगा क्या तब भी हो जाएगा क्या इंडिगो डाल दी तब भी हो जाएगा बहुं कि उस से जदा दे रहे हैं क्योंकि उसकी frequency exceed कर रही है और जब frequency exceed कर जाएगी ये मान लो अगर इसमें इसको बाहर निकलने के लिए 5.6 electron volt चाहिए ये exactly कितनी दे रहा है 5.6 electron volt तो वो जस्ट बाहर निकलेगा और बाहर निकलने के बाद उसे कौन कैच कर लेगा क्या प्लस प्लेट कैच कर लेगी अचाह अगर आपने इसको 8 electron volt दे दी एनरजी तो 5.6 से ये बाहर निकलेगा अब बाकी बताओ कितनी एनरजी बची तो 2.4 electron volt इसकी काइनेटिक एनरजी बन जाएगी इससे भागेगा तो इसको इसकी जो एनरजी है वो एक फ्रेश होल्ड एनरजी है एनरजी का क्या फार्मूला होता है क्या एच नियू होता है इस पैकेट काह और तो ये जो फ्रिक्वेंसी जिससे वो जड़ेक्ट पाउट रृता ज यू één नॉट कहते हैं जिसको प्रेशूल्ड फ्रिक्वेंसी कहते है कि मिनिमुम फ्रिक्वेंसी calfire to eject आॉट पार्टिकल उसके कि क्या कहेंगे फ्रेश शोल्ड फ्रिक्वेंसी तो अगर मान लो इसे आपने एच न्यू दिया एच न्यू कितना दे दिया एच न्यू एनर्जी दी तो एच न्यू नॉड से बाहर निकलेगा एक देख लो अब पार्टली इसके पास क्या हाफ mv square energy आ जाएगी kinetic energy so if more energy is falling then the threshold energy उसी तरीके से threshold energy भी होगी threshold frequency तो threshold energy या इसे work function कहते है work function इसे कहेंगे कि जितनी energy इसे कहेंगे threshold frequency frequency और E को क्या कहेंगे work function कि जिससे वो बाहर निकल जाएगे the minimum energy by which electron can be ejected out is called threshold tree नहीं energy कि बात करो तो work function बोलो the minimum energy by which electrons is ejected out the minimum energy of photon by which electron by which electron ejects out from photo sensitive metal is called work function repeat करो what is work function the minimum energy of photon by which electron is ejected out is called work function what is threshold frequency the minimum frequency by which electron is ejected out what is threshold wavelength the wavelength of the minimum frequency by which electron ejected out कि बताओ इसकी wavelength इसकी wavelength ज्यादा है कि इसकी तो यह maximum wavelength हुई कि नहीं उससे ज्यादा तो रेड में भी थी क्या उसमें कुछ हुआ तो अब टू मैक्सिमम वेवलेंथ इतनी परिमिस्वल एससे आगे बढ़ो पुछ नहीं होगा अब बताओ थर शोल वेवलेंथ तो माक्सिमम वेवलेंथ इतनी परिमिस्वल रही हो वेवलेंथ भी एक चीछ बोलो कुछ हमें भी समझ में आये किसगी फोटोन की मैक्सिमम वेवलेंथ आफ भाई वीच फोटो एमिस्वलेंथ इतनी परिमिस्वलोस्व बात समझ में आ गई अब देखो एक्स्प्लेनेशन बाई आइंस्टीन क्या है तो नाओ दा इनो ने बताया कि if the energy is lesser than the work function energy of falling photon is lesser than the work function or frequency of falling photon is lesser than threshold frequency or wavelength of falling photon is greater than threshold wavelength then no photo current is seen क्यों ऐसा क्यों as em waves are particulate in nature as em waves are particulate and in form of photon packet में होती है ठीक है और दा फालिंग energy of falling photon is partly utilized as work function and partly it is handed over and rest it is handed over to electron as its kinetic energy जितनी बची है वो उसकी गती जूर जाके रूप में electron के साथ हो जाएगी तो क्या बात हमने बताई energy of falling photon is partly utilized as work function work function का क्या मतला बताया to dig out electron बो बात साही है and rest is handed over to ejected electron as its kinetic energy देखो जो ना समझ में आए पूछ लिया करो आप अकेले पढ़ रहे हो किस बात की आपको संकोच रहता है बताओ ये समझ में आई बात की नहीं समझ में आई बोलो तो जो इनर्जी है वो दो जगह यूज होगी एक वर्क फंक्शन और प्लस काइनेटिक एनर्जी जैसे एच निउ इस इनर्जी और फालिंग फोटन है वो किसमें यूज होगी एच निउ नॉट और प्लस हाफ इनर्जी मिल गई इसको एंस्टीनerkt की फोटो उलेक्रिक एक्वेशन आइंस्टीन की फोटो इलेक्ट्रिक एक्वेशन हो गई अब जड़ा देखो यह न्यू क्या है यह क्या फ्रीक्वेंसी ओफ पॉलिंग फोटॉन है और न्यू नॉट क्या है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी और वी क्या है विलोसिटी ओफ एमिटर इलेक्ट्रॉम जड़ा यह देखो कि मान लो अगर दो जूल एनर्जी इसको निकलने में चाहिए और हमने यहां से यह टैन जूल दे दी और इस मेटल से निकलने के लिए मान लो टू जूल चाहिए वर्क फंक्शन है टू जूल तो बता सकती हो कि जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसके पास कितनी काइनेटिक एनेट्जी होगी एट जूल तो यह आइंस्टीन की जो एच नू इस इक्वास टू एच नू नॉट और प्लस हाफ एम वी स्क्वाइर है तो क्या वी क्या होता है तेट इस नू लेम्डा होता है क्या और वी के जगए लिखो क्योंकि यह एम वेवस हैं और यह लाइट हैं तो इसकी विलॉस्टी सी के बराबर है तो बताओ नू क्या हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा एच सी वाई लेम्डा नॉट हो जाएगा जोटेशोल्ड वेव्लेंथ हैं तो यह आइस्टीं फोटो एलेक्टरिक एक्वेशन है चाहिसे इस्तेमाल करो, चाहिसे इस्तेमाल करो, ऊपर वाली किसी भी को इस्तेमाल करो, सब को कर सकती हो, सब की सुविधा आपको दी गई है, इतनी बास सुझा गई, what is threshold frequency, the minimum frequency, at which photo electric effect takes place, इसको threshold frequency कहते है, जो की new knot है, what is threshold wavelength क्या है, बताईए, और threshold, यह work function क्या है, so work function क्या है, the minimum energy of falling photon at which electron is ejected out from metal surface, it is equals to, यह किसके इक्वल होती है, it is equals to, यह किसके इक्वल होती है, it is equals to, यह किसके इक्वल होती है, to ionization energy of electron, बताईए, अच्चा तीन तरीके के emission होते हैं, आप light से भी किसी को emission करा सकती है, उसको क्या कहते हैं, इसको कहते है, photo emission, अगर आपने light डाली, और electron निकल गए, heat करो किसी चीज को गरम करो, तब भी electron निकल जाएंगे, तब उसे क्या कहेंगे, एनरजी तो देना है, हर्मियानिक emission, क्या कहेंगे, और बहुत ज़्यादा voltage लगाओ, जैसे कैथोर्ड रे में करती हो, खुब voltage लगाओ, इलेक्टरॉन खीच लिए, उसको क्या कहते हैं, वोल्टाइक emission, बात समझ में आ गई, यह जो हमारा emission ने वो किस तरीके कहा है, अच्छा तो फिर threshold wavelength क्या हुई, तरी, threshold wavelength क्या है, इट इस, now, it is maximum wavelength of falling photon at which photo current, photo current लिख हो या photo electric effect is observed, एक ही बात है, समझ में आ गई, तो अभी हम लोगों ने कर लिया है, अब आपकी 1245 से एगली class है, इसी की होगी chemistry के, इसके questions कराएंगे, कि यकम काहा हुआएंबना सो पुआ है, ऊशेस के माईएंबना धर